हमारा इस मन्त का न्यू फ्लिंटो बॉक्स आ चुका है यह हमारा एट्थ बॉक्स है आज मैं आपको इसकी अन्बॉक्सिंग करके दिखाऊंगी लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरी फ्लिंटो बॉक्स रिव्यू वाली वीडियो नहीं देखिए तो उसे भी जरूर देख उसमें मैंने अपना फ्लिंटो बॉक्स से रिलेटेड अपना एक्स्पीरेंस शेयर किया है फ्लिंटो बॉक्स का सब्सक्रिप्शन लेकर के हमें क्या उसकी पॉजिटिव और नेगटिव पॉइंट लगे वो सब मैंने उसमें बताया है उस वीडियो का लिंक मैं अपने न पर जाता है और यह हमें 15 मंस तक यह बोक्स डिलिवर होंगे और यह हमारा एथ बॉक्स है सो फ्रेंट्स लेट्स इस बारी कौनसी एक्टिविटीज आई है हर बारी फ्लिंटर वॉक्स के अंदर एक स्टोरी बॉक्स आती है इन स्टोरी बॉक्स में बच्चों को डालेक्शन के बारे में नौलेज होती है जानते हैं नेक्स्ट चीज जो आती है वह हमेशा हर फ्रेंटर बॉक्स के अंदर एक वर्कशीट भी आती है जिसमें बच्ची लोग मैच्च करते हैं या कटिंग अगेरा करते हैं कटिंग करके लर्न करते हैं अब आगे आती है real activities friends आप जैसे कि देख सकते हैं हर वारी ऐसे three packets हमें मिलते हैं एसे three packets मिलते हैं और इन packets के अंदर activities रहती हैं तो let's open one हर फ्रिंटो बॉक्स के अंदर तीन activities आती हैं जो कि अलग-अलग packets में रहती हैं separate रहती हैं इसको open करके देखते हैं इसमें कौन सी activity आई है इन packets के अंदर इस तरह के activities रहती हैं और साथ में एक guiding book आती हैं जिसमें हमें पता चलता है कि इस activity में actually करना क्या है तो इसमें यह करना है कि यह object tiles दिये हुए हैं यह home दिया हुआ है एक तरह के से और यह जो stickers हैं इनको निकाल करके इन बच्चों को इन में stick करना है second activity में यह family tree आया है इसमें बच्चों को अपनी family members की photo stick करनी है और बाकी सारी guidance इस manual में दी हुई हैं third activities में यह house busy board आया है इसमें इस तरीके से बेवी को ऐसे slide करते वे different activities करते वे show हो रहा है इस activity की भी पूरी detail इस guide book में दी हुई है यह थी इस वारी के flintobox की activities flintobox के अंदर हमेशा एक worksheet आती है एक storybook आती है और three different activities आती है so friends यह थी आज की flintobox unboxing की video i hope आपको video पसंद आई हो please like comment and share and don't forget to subscribe my channel see you next time till then bye bye take care आई है